आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में ऑफकोर्स हम देखने वाले हैं जो मैच है Women's Premier League की, उसकी 10 Dream11 के विनिंग टीम्स जो मैच है एक बार हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। मैच है MI women's versus BAN women's के बीच, मतलब Mumbai women's versus Bangalore women's के बीच यह मैच है, जिसको मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, आपको नीचे तो क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिल ही जाता है, साथ ही साथ आपको ऊपर भी ऑप्शन मिल जाता है माई टीम्स का, जिस पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। और 10 टीम्स ऑलरेडी मैं यहाँ पे बना के रख चुका हूँ। और आप यहाँ पर मल्टीपल्स टीम बनाना थोड़ा आसान होता है, तो मुझे लगता है ये ऑप्शन चूज़ करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो जैसे कि देख सकते हैं मैंने 10 टीम बना ली है, उस पर मैं क्लिक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा, किस किस को लेना है किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू करूं और आप वीडियो में खो जाए, ज़रूर चाहूँगा कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करके पहली टीम की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ ऋचा घोष को लूँगा, उसके बाद को हरमीत कौर, स्मृति मंधाना, एस संजना, उसके बाद एक और। तो इस तरह से दोस्तों मेरे पास इस बार पहले ही टीम में 4 बल्लेबाज रहने वाली है, क्योंकि चारों का परफॉर्मेंस अच्छा है, इतना बुरा नहीं है, तो आप ज़रूर चारों के साथ जा सकते हैं। इसके अलावा देखेंगे तो ई पेरी, मैथ्यूज और एन सेवियर, तो इस तरह से, और डेमी डेनियन और ए केयर, तो इस तरह से 5 ऑलराउंडर मैं इस टीम में रखूँगा, ताकि मतलब ये सभी ने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, जिससे इनको मैंने यहाँ पर लिया है। लेकिन इतने बल्लेबाज और इतने गेंदबाज लेने के माफ कीजिएगा, बल्लेबाज और ऑलराउंडर लेने के बाद एक ही ऑप्शन बताया था, ये आशा को ही मैं इस टीम में रखूँगा एज अ गेंदबाज। तो कुल मिला के टीम बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, आप ज़रूर इस टीम को ग्रैंड लीग या बड़ी लीग या स्मॉल लीग या सभी लीगों के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो बात कर लेते कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो यहाँ पर सबसे पहले तो देखेंगे तो मैंने ए पेरी को कैप्टन, मैथ्यूज को वाइस कैप्टन बनाया है। दोनों बहुत ही बढ़िया प्लेयर है और अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं, तो आप दोनों के साथ जाएंगे तो बढ़िया रहेगा। उल्टा भी कर सकते हैं, मैथ्यूज को कैप्टन, पेरी को वाइस कैप्टन। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम पर चलते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर बात करूँ तो ऋचा घोष सबसे बढ़िया ऑप्शन है, एक और ऑप्शन है, लेकिन उनका परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं है, तो मैं इनके साथ ज़्यादातर टीमों में जाना चाहूँगा। ऋचा घोष को ऑफकोर्स यहाँ पे फिर से ले लूँगा। अब बात करते हैं बैटिंग के, तो हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना, संजना और डी कस्ट, इस तरह से 4 बल्लेबाज फिर से है, लेकिन एक थोड़ा रिस्की लेकिन फ़ायदेमंद चेंज मैंने कर लिया, अगर वो अच्छा कर जाती है तो। उसके बाद ई पेरी, मैथ्यूज और सेवियर, तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर भी मेरे पास मौजूद रहेंगे। उसके बाद इस्माइल, यहाँ पर इशिका और आशा, इस तरह से तीन गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाले हैं। पिछली तो टीम में मैंने एक ही गेंदबाज लिया था। अगर बात करें कैप्टन की तो हरमीत प्रीत कौर को ऑफकोर्स कैप्टन बनाऊंगा, तो वही वाइस कैप्टन ई पेरी को बनाऊंगा। दोनों बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इसीलिए दोनों के साथ जाना भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है और आपको ये ग्रैंड लीग भी जिता सकती है। तो कुल मिला के अच्छी टीम है। ऑफकोर्स फिर से कहूँगा, ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी लीगों के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आ, सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, तीसरी टीम पर चलते हैं दोस्तों। अब तीसरी टीम की अगर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर ऋचा घोष को तो फिर से ले ही लूँगा मैं। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो हरमीत क्रो क्रोर कौर और स्मृति मंधाना, इस तरह से दो ही की यहाँ पर बल्लेबाजी को मैं इस टीम में लेना चाहूँगा। दोनों ने अभी तक काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी की है और दोनों अच्छा खेल रही है, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में लिया है मैंने। ई पेरी भी अच्छा कर रही है तो इनको भी ले रहा हूँ। उसके बाद अगर देखेंगे तो सेवियर को भी लूँगा और केयर को भी लूँगा। तो इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर इस तरह से लिया है। यहाँ पर एक और बात दोस्तों कि मैं कुछ अलग करने जा रहा हूँ, जो कि है यहाँ पर पांच गेंदबाजों को ले रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, पांच गेंदबाज कुछ इस तरह से रहेंगे: इस्माइल, पी वसरावकर, इशिका, एस पाटिल और आशा। तो यहाँ पर देखेंगे तो पांचों अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस करती आई है, जिनको जिनको पांचों को अच्छी विकेटें मिल रही है तो साथ में लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। अब बात करते हैं ऋचा घोष को कैप्टन और एक एयर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बढ़िया खेल रही है और दोनों अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है, तो इसलिए दोनों के साथ जाना ज़रूरी है दोस्तों। अब बात करूँ तो फिर से ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी के लिए तो टीम अच्छी है, लेकिन फिर से कहूँगा सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं। चौथी टीम पर हमें चलना है। अब चौथी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं ऋचा घोष को फिर से ले लूँगा। इसके अलावा देखेंगे तो स्मृति मंधाना, संजना और एच काजी, इस तरह से तीन बल्लेबाज रहेंगे, लेकिन एक और फिर से चेंज यहाँ पर मैंने कर लिया। दोस्तों मैं आपको हर एक वो टीम देना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकें, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। तो हर एक टीम मतलब हर टीम में तो नहीं, लेकिन कुछ कुछ टीमों में एक दो प्लेयर थोड़े रिस्की ले रहा हूँ, ताकि अगर वो रिस्की प्लेयर अगर अच्छा कर जाए तो आप ग्रैंड लीग जीत सके। ई पेरी, मैथ्यूज और सेवियर, इस तरह से तीन अच्छे ऑलराउंडर भी मैंने वापस ले ली है। तो इसके बाद माफ़ कीजिएगा, ई पेरी, मैथ्यूज और सेवियर के बाद यहाँ पर मेरे पास डेवियन, ए केयर और मोनलिक्स, इस तरह से और तीन मतलब छः ऑलराउंडर इस टीम में शामिल है, ताकि कोई भी अच्छा कर जाए परफॉर्मेंस, क्योंकि ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है, तो कोई भी अच्छा कर जाए आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। और बैटिंग और बॉलिंग दोनों में करते हैं तो डबल पॉइंट भी मिल सकते हैं। तो छः प्लेयर इसीलिए मैंने ऐसे लिए हैं ऑलराउंडर। कुल मिला के टीम काफ़ी बढ़िया है। केयर को ए केयर को कैप्टन, मोनलिक्स को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो किसी और को भी बना सकते हैं या फिर उल्टा भी कर सकते हैं। इस टीम को भी मैं चाहूँगा कि ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी लीगों के लिए यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और पाँचवीं टीम किस तरह से बना रहा हूँ मैं ये भी आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर जाके मैंने घोष के साथ पी बाला को भी ले लिया है, क्योंकि दोस्तों हर टीम में मैं ऋचा घोष को ही लेता रहूँगा और बाला को अगर ड्रॉप करता रहूँ, और हो सकता है कि कल जाके बाला अच्छी कर दे और ऋचा घोष अच्छा ना करे या फिर दोनों अच्छा करे, तो इसलिए इस टीम में दोनों को ले रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पर अगर बाला अच्छा कर जाती है तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकती है। एच कोर, मानधना और संजना, तीन फिर से अच्छी बैट्समैन हमारे पास रहने वाली। ई पेरी, सेवियर और केयर, इस तरह से तीन अच्छी खासी फिर से ऑलराउंडर रहेगी। इस्माइल, पी वसरावरकर और यहाँ पर पाटिल, इस तरह से तीन गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाली। तो कुल मिला के एक संतुलित टीम लग रही है। यहाँ पर ज़्यादा कोई रिस्क नहीं लिया है। बाला के अगर सोचा जाए तो उतना रिस्क है, लेकिन वो रिस्क तो लेना होगा अगर आपको ग्रैंड लीग जीतना है तो। स्मॉल लीग, बड़ी लीग, सभी लीगों के लिए अच्छी टीम है, तो आप सभी लीगों के लिए इस टीम को भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी अभी क्लोज करने से पहले स्मृति मंधाना को कैप्टन बना रहा हूँ और इस्माइल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों एक अच्छी खासी बैट्समैन है तो एक अच्छी खासी गेंदबाज है, दोनों अपने अपने जगह पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं, तो इसलिए दोनों को साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं। छठी टीम की बात कर ले तो यहाँ पर मैं छठी टीम पर चलता हूँ। तो अभी फ़िलहाल तो मैं ये टीम काफ़ी ज़्यादा हटके बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों देख सकते हैं ऋचा घोष और बाला दोनों को फिर से मैं इस टीम में ले लूँगा और उसके बाद हरमित कौर और मंदना दो ही बल्लेबाज रखूँगा इस टीम में। उसके बाद यहाँ पर मैथ्यूज, केयर, मोनलिक्स और वर वरिंघम, इस तरह से चार ऑलराउंडर इस टीम में लूँगा। चारों के चारों बेस्ट रहेगी। इस्माइल, उसके बाद आर सिंह और इशिका, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज भी मेरे पास रहने वाली है, जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकती है। कुल मिला के टीम अच्छी है लेकिन थोड़ी अलग है, रिस्की है। तो यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन की पहले बात करूँ तो मोनिलिक्स को कैप्टन और वेरिंगम को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। तो जैसे कि मैंने बताया रिस्की है तो इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ करना ज़रूरी है दोस्तों। स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। फिर भी अगर आपको लगता है अच्छी टीम है तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं। सातवीं टीम पर हमें चलना है।
अब सातवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर दोस्तों, इससे पहले कि सातवीं टीम की बात करूँ, ज़रूर थोड़ा वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। ऋचा घोष को अकेले को फिर से ले लूँगा दोस्तों। उसके बाद एच कोर, संजना के डी कास्ट और एक और, तो मतलब चार बल्लेबाज थोड़े अलग और हटके रहेंगे। उसके बाद ई पेरी और सेवियर दो ही यहाँ पर ऑलराउंडर रहेंगी, क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। इस्माइल, आर सिंह और इशिक, तो इस तरह से यहाँ पर मेरे पास ये तीन और एस पाटिल, इस तरह से चार गेंदबाज इस टीम में मेरे पास रहने वाली है। चारों का परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा रहा है, यानी यहाँ पर चार बल्लेबाज, चार गेंदबाज और दो ही ऑलराउंडर, एक कीपर, इस तरह से मेरी टीम रहने वाली। इस्माइल को कैप्टन, संजना को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि संजना पर ज़्यादा लोग भरोसा नहीं करेंगे और अगर सच में अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। तो चलिए दोस्तों, अच्छी टीम है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ही यूज़ करने की मैं सलाह दूंगा। स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और आठवीं टीम पर हमें चलना है। अब आठवीं टीम की बात करूँ तो ऋचा घोष को फिर से ले लूँगा, उसके बाद स्मृति मंधाना और एक और को इस बार ले रहा हूँ, यानी मैंने यहाँ पर एक थोड़ा तगड़ा सा चेंज कर लिया है। उसके बाद ई पेरी, सेवियर और ए केयर और यहाँ पर वेरिंघम, तो इस तरह से चार ऑलराउंडर इस बार फिर से मैं इस टीम में ले रहा हूँ। और इस बार दो ही बल्लेबाज लिए हैं, एक ही कीपर लिया है, जिसकी वजह से मेरे पास चार ऑप्शन बचे हैं। तो इस्माइल, पी वसरावकर, एस पाटिल और यहाँ पर पोखरकर, इस तरह से चार गेंदबाजों को मैं इस टीम में रखूँगा, यानी चार ऑलराउंडर के साथ साथ चार गेंदबाज भी मेरे पास मौजूद रहेगी। हाँ, हालांकि बैटिंग में थोड़ी कच्ची है, लेकिन ऑलराउंडर होने की वजह से मुझे लगता नहीं है कि एक कच्ची मानी जाएगी। ये टीम भी मैं आपको हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट कर रहा हूँ। स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा, फिर भी अगर आपको लगता है तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। कैप्टन की बात करूँ तो ऑफकोर्स वरिंघम को कैप्टन बना रहा हूँ, काफ़ी अच्छी खेल रही है ये, तो इसीलिए इनको कैप्टन, पीयू एसरावर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। हो सकता है कल अच्छा परफॉर्मेंस कर जाए और अगर अच्छा परफॉर्मेंस करती है तो ज़्यादा फ़ायदा आपको हो, इसीलिए ऐसा किया है, तो वरना अगर आप, आप चेंज करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं, नौवीं टीम पर हमें चलना है। अब नौवीं टीम की बात करें तो ऋचा घोष तो फिर से है ही मेरे पास, हरमीत कौर, संजना एक और तीन बल्लेबाज भी मेरे पास मौजूद रहेगी। उसके बाद बात करें तो ऑलराउंडर में मेरे पास वेरिंघम, केयर, डेनवियन और मैथ्यूज, इस तरह से चार ऑलराउंडर रहेंगी अगर आप देख रहे हैं तो। उसके बाद मेरे पास आशा, आर सिंह और पोखरकर, इस तरह से तीन ही गेंदबाज रहने वाली है। तो इस तरह से ये भी टीम अच्छी खासी है यहाँ पर, लेकिन मैंने थोड़ा अलग फैसला लिया है जो कि देखेंगे तो तीनों बल्लेबाज में एक और को मैंने लिया है, संजना को लिया, लेकिन एक मेन प्लेयर को मैंने ड्रॉप कर दिया है, वो स्मृति मंधाना। अगर आप चाहे तो उनको ले सकते हैं अगर, लेकिन हर टीम सेम ना हो, इसीलिए कुछ ना कुछ आपको थोड़ा सा रिस्की चेंजेस करते रहना होगा, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। मैथ्यूज को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ तो वही संजना को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। मैथ्यूज पर ठीक है दो कुछ लोग ज़रूर भरोसा करेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता संजना पर ज़्यादा लोग भरोसा करेंगे, तो इसीलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया ताकि अगर ये अच्छा कर जाते तो आप ग्रैंड लीग जीत सके। चलिए दोस्तों, ये भी टीम थोड़ी खतरादायक है, तो मुझे लगता है सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ करनी होगी, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और दसवीं और आखिरी टीम हमें देख लेनी है किस तरह से हमने बनाई है। अब बात करें दसवीं टीम की तो आपको ऋचा घोष को फिर से ले लूँगा। उसके बाद अगर बात करें तो एच कोर, मंधना और एक और, माफ कीजिएगा, एच कोर, मंधना और एक और, इस तरह से तीन ही बल्लेबाज मेरे पास रहने वाली है जो कि तीनों अच्छा कर रहे हैं। मैथ्यूज, सेवियर और मोनिलिक्स और वरिंगम, इस तरह से चार ऑलराउंडर मेरे पास रहेंगी जो कि बेस्ट है। और दोस्तों आपको बता दूं काफ़ी ज़्यादा सात मेरे ख्याल से ऑलराउंडर है जो प्लेइंग इलेवन में शामिल भी है और अच्छा कर भी रही है। तो यहाँ पर सबको तो लेना पॉसिबल नहीं है, फिर भी अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। पी वस्त्रावरकर, इशिका और एस पाटिल, इस तरह से तीन गेंदबाज भी मैंने इस टीम में ले लिए। अब यहाँ पर एक और अलग फैसला जो लिया है मैंने, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं सेवियर को कैप्टन और इशिका को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है सेवियर और अच्छी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो इशिका भी अच्छी खासी गेंदबाज है तो अच्छी विकेटें ले सकती है। तो थोड़ा डिफरेंस फैसला मैंने लिया है, लेकिन फ़ायदेमंद भी साबित हो सकता है अगर वो अच्छा कर जाती है तो। वैसे तो मुझे लग रहा है ये टीम ग्रैंड लीग, बड़ी लीग या स्मॉल लीग सभी लीगों के लिए अच्छी है, फिर भी आप सोच समझ के फैसला कर लीजिएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और आखिर में आपको यही कहूँगा, अगर आपको थोड़ा भी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस न करना ना भूलिए। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो बता सकूँ क्या ड्रॉ किसे ड्रॉप किया जाए और उसकी जगह पे किसको लिया जाए। साथ ही साथ कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट भी शेयर करने की कोशिश करूँगा, तो इसीलिए अगर फा-, अच्छा फ़ायदा हो रहा है तो टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय। और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहिए ताकि मैं और भी मोटिवेट हो सकूं और आपको इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो बना के दे सकूं। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।